Hello friend, Shanvi ki Rasoi Hindi में आज बनने वाली है हरे मटर की कचौड़ी या पूड़ी, जो भी आप बोलो। तो मसाले वाली कचौड़ियाँ मैं बनाना बताऊंगी फ्रेंड, बहुत ही टेस्टी बनती है और सर्दी के सीज़न में आपको फ्रेश मटर सस्ते भी और अच्छे मिल रहे हैं। देख सकते हैं इसका दाना कितना अच्छा है। तो मैं क्या करूँगी फ्रेंड, इसको पीस लूँगी। तो इसको मैं इस तरीके से सारे ग्राइंड कर लूँगी, देख सकते हैं आप। इसको हल्का दरदरा पीसेंगे, ज़्यादा बारीक हमें नहीं पीसना है। इसको हल्का दरदरा हम इस तरीके से पीस लेंगे। तो लास्ट वाला जो मेरा बचा हुआ है, आपको कितनी मटर चाहिए वो अपने अकॉर्डिंग आप बना सकते हैं। लेकिन इसमें देखिए थोड़ा-थोड़ा मटर जो है बच गया है। तो मैं और क्या करूँगी, लास्ट में हींग और हरे मिर्च, अदरक, लहसुन ये सब डाल के मैं एक बार जो लास्ट वाला बचा हुआ है ना, उसको मैं उसमें ग्राइंड कर लूँगी और उसके बाद इसको मिक्स कर दूँगी। आप मैं यहाँ कच्चा ही ऐड कर रही हूँ। आप खाते हैं तो लहसुन डालें, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन अदरक आप ज़रूर डालें फ्रेंड। और इसको हमने थोड़ा सा एक चम्मच सरसों तेल डाल के इसको इस तरीके से हम ड्राई कर लेंगे। मैं मटर जब पीसी हूँ फ्रेंड तो इसमें पानी हमने ऐड नहीं किया है, पानी हमें नहीं डालना है क्योंकि हम इसकी पूड़ियाँ बना रहे हैं। तो देखिए बिल्कुल ड्राई हो चुका है। अब मैं एक बर्तन में निकाल ली यहाँ ठंडा करके और इसको मैं अब भरूंगी। और आप चाहे तो आटे जैसे गूँथते हैं वैसे गूँथ ले, लेकिन मैं यहाँ पे इसको मिक्स करके बनाने वाली हूँ। तो हमने जो मटर फ्राई किया था ना, वो इसको इसमें ऐड कर दिया है। ये बहुत ही हेल्दी टेस्टी बनकर तैयार होगा फ्रेंड। यहाँ पे हमने डाला है हल्दी पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ी सी लाल मिर्च। अगर तीखा पसंद है तो थोड़ा आप और ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। उसके बाद हमने यहाँ पे अजवाइन लिया है, जो हाथ पे इस तरीके से क्रश करके मैं डाल रही हूँ। इससे इसका स्वाद और अच्छा आएगा। और आधा चम्मच हमने यहाँ पे लिया है आमचूर पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला और स्वाद के अनुसार नमक यहाँ पे ले रही हूँ। ये पूड़ियाँ ना आप तीन से चार दिन तक भी स्टोर करके रख सकते हैं, आप खा सकते हैं, कहीं आपको जाना हो तो वहाँ भी ले जा सकते हैं। और थोड़ा सा मैंने यहाँ पे डाला है रिफाइंड ऑयल। आप चाहे तो यहाँ घी भी ऐड कर सकते हैं, चाहे कोई भी आप कुकिंग ऑयल खाते हैं वो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे रिफाइंड ऑयल डाला है और थोड़ा सा डाला है मेथी का पत्ता। इससे क्या होगा ना, इसका टेस्ट और ज़्यादा अच्छा आएगा। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा फ्रेश मेथी का पत्ता कटा हुआ डाला है। आप चाहे तो डालें, नहीं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। और पहले हम क्या करेंगे, मटर में थोड़ा पानी है तो इसलिए हम इसको इस तरीके से पहले अच्छे से मिला लेंगे, ताकि जब हम पानी इसमें ऐड करेंगे ना, ताकि ये गीला ना हो इसलिए। तो हमने यहाँ पे आटे के साथ पहले सब जितने भी मिश्रण हमने इसमें ऐड किया है वो सारा मिला लिया। अब थोड़ा थोड़ा पानी करके हम आटा गूँथेंगे। आटा जो है जितना आप अच्छे से गूँथेंगे ना, उतना ज़्यादा इसका पूड़ी जो है वो अच्छे से सॉफ्ट और फुली फुली बनेगी। तो देखिए आटा बिल्कुल हमारा परफेक्ट गूँथ कर मैं इसको पाँच से सात मिनट के लिए ऑयल लगाकर ढककर रख दूँगी, ताकि जो है ना इसमें जो हमने मसाले ऐड किए हैं वो अच्छे से मिल जाए। तो हमने इसको अब ढक के छोड़ दिया है दस मिनट के लिए। और दस मिनट बाद आप देख सकते हैं आटा कितना सॉफ्ट हो चुका है। जब हमने इसमें नमक डाला है ना तो मटर जो है वो थोड़ा सा पानी छोड़ा है और बहुत ही सॉफ्ट बनकर तैयार हो गया है। मैं यहाँ पे अब छोटी-छोटी लोइयाँ काट लेती हूँ और जैसे हम नॉर्मल पूड़ी बनाते हैं वैसे ही सेम हम इसका बनाएंगे। यहाँ पे आप पलोथन थोड़ा कम लगाएं, नहीं तो जो हम घी में फ्राई करेंगे ना, जो ऑयल में, उसमें आटा जो है वो जल जाता है, इसलिए थोड़ा ही हम इसमें पलोथन लगाएंगे। तो इस तरीके से हम सारी पूड़ियाँ जो हैं वो बेल लेते हैं। और फ्रेंड ये दही के साथ आप खाएं इसको, या फिर आप हरी हरी धनिया की चटनी के साथ खाएं, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। और मैंने लास्ट वीडियो में बताया था आपको मटर के पराठे बनाना, और इस वीडियो में मैंने बताया है कचौड़ी बनाना। तो दोनों रेसिपी मेरी है, डिस्क्रिप्शन में मैं दोनों रेसिपी का लिंक डाल दूंगी। आपको अगर ये मटर कचौड़ी अच्छी लग रही है तो आप मेरा वो पराठे वाले भी रेसिपी देख सकते हैं। तो इसको हम हाई फ्लेम पे इस तरीके से सेक लेंगे, जैसे नॉर्मल पूड़ियाँ सेकते हैं वैसे ही। और आप किसी को भी ये भेज भी सकते हैं, अगर आपके घर कोई गेस्ट आता है तो आप इजीली इसको बना भी सकते हैं। और ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। और साथ के साथ मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करना, Shanvi ki Rasoi Hindi को। बाय बाय, मिलती हूँ एक ऐसी रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye friend, take care.